कलम गवा है कि इस अंक में मुलाकात वर्ष्ट पत्रकार, संपादक, लेखक, प्रिटन में भारत के पूर्व हाई कमिशनर और पूर्व राजसाभा सदस्य कुल्दीप नईयर के साथ आगास तो किया था अंजाम के साथ, पर पता नहीं था कि अंजाम तक जाने के लिए एक जिन्दगी काफी नहीं जी हाँ, अंजाम अख़बार से पत्रकारिता का सफ़र शुरू करने वाले कुल्दीप नईयर का जन्म 14 अगस्त 1929 को अविभाजित भारत के सियाल कोट पंजाब में हुआ, पिता गुरुबक्षि सिंग डॉक्टर थे कुल्दीप नईयर ने ग्राजुएशन और वकालत लाहर विश्वध्याल ऐसे की, इसे दुखत सैयोग ही कहेंगे कि उनके जन्म दिन यानि 14 अगस्त 1947 को उनकी जन्म भूमी पराई हो गई, विभाजन की लकीरे खिज गई और नईयर सहाब को दिल लिया आना पड़ा कई महीनों तक उनके बाद यहां घर नहीं था, पुरानी के लिए में वो रुक्षुआ करते थे, घर नहीं था, इस हालात में अगर कोई और दूसरा होता तो खतम हो जाता, लेकिन नहीं, इन्होंने अपने आपको संभाला, पढ़ाई की, सेल्फ मेड, सबसे बड़ी बात करती है कि सर्फ मेड बात भी है, कुल्दीप नहीं दिल्ली में मुफलिसी की दिनों में ही उन्हें अंजाम में काम करने का मौका मिला, जिसके लिए उन्होंने गांधी जी की हत्या की रिपोर्टिंग की लेकिन भारत में उर्दू के धुमिल होते हुए भविशे को देखते हुए उन्होंने अंग्रेजी माध्यम का दामन थामा और दे स्टेट्समेन में नौकरी कर ली इस बीच उन्हें अमेरिका की नौर्थ वेस्टन यूनिवरसिटी के मेडल कॉलिज के जर्नलिजम कोर्स में दाखिला मिल गया खराब आर्थिक हालात के बावजूद उन्होंने अमेरिका जाने का फैसला किया अमेरिका से आने के बाद वो प्रशासिनिक सेवाओं में आ गए और गोविंद वलब पंथ के प्रेसलहकार बने पंथ जी की मृत्यू के बाद कुल्दीप नईयर लाल भादू शास्त्री जी के प्रेसलहकार बने उस वक्त शास्त्री जी ग्रह मंत्री हुआ करते थे किया करते थे he was a very hands-on person and not only was he content with just editorializing but he also got so many scoops because he used to mix and he knew a lot of people and he had excellent sources जब 1979 में Congress का विभाजन हुआ तो उन्होंने सिंदिकेट का साथ दिया जिसका खामियाजा उन्हें आपातकाल में भुगतना पड़ा उस वक्त वो दे इंडियन एक्स्प्रेस के संपादक थे उनकी सरकार विदरोधी त्रिपणियों के कारण उन्हें जेल तक जाना पड़ा 1990 में उन्हें ब्रिटिन में भारत का हाई कमिशनर नियुक्त किया गया 1997 में वो राजसभा के नामित सदस्य बने नईयर साहब ने अब तक करीब 15 किताबे लिखी हैं जिनमें प्रमुख हैं बिट्विन द लाइन, डिस्टन्ट नेबर्स, इन जेल, दमार्टर भगत सिंग एक्स्परिमेंट्स इन रिवलूशन और एक जिन्दगी काफी नहीं आए कुल्दीप नयर की इस यात्रा का पहला अंग उनके ही शब्दों में सुनते हैं उनसे बाचीत कर रहे हैं वरिश्य पत्रकार और संपादक आलोक महता नयर साब आपका इस कारकर में स्वागत है और मैं जाना चाहता हूँ चुकिए आपके कई रूप रहे हैं संपादक, रिपोर्टर, उसके बाद लेखक फिर राजनीती में आपकी मनें ऐसे तो आप नॉमिनेट हुए लेकिन फिर भी राजनीती में भी आपके एक सक्री रोल रहा और डिप्लोमेटर है जो बहुत रेयर ऐसा है जो इस तरह के कॉम्मिनेशन हो सबसे ज़्यादा आपको कौन सा काम अच्छा लगा पत्तर का जब मैं रिपोर्टर था वही सबसे अच्छा लगा क्योंके मैं देख सकता था कि एक रिपोर्ट लिखी यह तब की बात करो और यह कालम लिखा तो उसका असर देखा अब यह लोगों का कहना है बलके मिस्स गांदी नहीं भी कहा यह इंद्रा गांदी के खलाफ मैंने काफी लिखना शुरू किया क्योंके एक डिक्टेटोरियल उनका टीचूद हो रहा था और इस्टेश्मेन की बात है वह है फिर उसके वागों उनने एमर्जेंसी लगाई तो बाद में मिस्स गांदी ने कहा किसी से कि यह सब कसूर इस आदमी का है यह जो कॉलम लिखा और यह मुझे बहुत तंग किया और मेरी जो शाषन आया या मेरा काम करने का वो सब इसका तो इसकी टीका टिपनी से मुझे बहुत तंग आया और लोगों पर बहुत असर पड़ा तो यह एक मुझे करना पड़ा यह तो कहरा आप इंद्रा जी से पहले में वह जानना चाहता था कि आपने तो शुरुआत की कि पहले अख़वार कोड़े दिन बेचा फिर आप उर् उर्दू पेपर में, पार्टिशन के बाद, जो कम्यूनल चार्ज महोल था, संप्रदाई तनाओ, उस समय में कैसे आप उर्दू के अख़वार को तो बहुत प्रोव मसलिम होगा और आप को यहां रेपोर्टिंग करना थी? आप को बताता हूं, बहुत इज़त से देखते थे खैर को मैं वैसे भी पड़ा लिखा बहुत था लेकिन दूसरा वो यह कि एक हिंदू है, वहां से सब उजड़ा उजड़ा और यह हमारे साथ काम कर रहा हैं, तो उनको इस बात का पास था, तो जब आप बैठके आप काम बहुत दोस्तों हो गए, तो उन्हों ने कहा भी देखो कभी हम लोगों ने दूसरा ने यह को रिपोर्टिंग कभी नहीं की, हम वही ले ले लेते हैं, पीटी आई से तो वह तो हम आप रिपोर्टिंग शुरू करते हैं, तुम किया करो, तो जब गांदी जी किया अग्व तो मैं याद है कि मैं डेस्क पर बैठा हुआ था, तो उस वकत यह जो बहुत बड़ा होता था तो उसका घंटी बजती थी, वो जो पीटी आई की, वो पीटी अवे ले थे, वो टेली प्रिंटर होता था, तो वो तो देखा गंदी शॉट, तो मैं निखा भई, मैं देखि रिपोर्टिंग कराऊंगो तो मैं चलता हूँ, तो मैं तो वहां गया, अब मुझे याद है में तक कि भई, बिल्ला हाउस में कोई security तो नहीं सीधा चला गया, वहां एक थोड़ा सा race platform सा बना हुआ, उस पें गांदी जी की body पड़ी हुई थी, अब साथ मुझे याद है क एक दाइरा सा बना, जिसमें पंड़त-पंथ जिनका बाद में मैं information आपसी बना, वह पास ही थे, और भी थे, और मेरे वक्त होते हुए, लाड मॉंट बैटन आये, उन्हों सल्यूट किया body को, जवार लान नयरू, सर्दार पटेल, सब बैठे हुए थे, और ये के, ये समझ नहीं आ रहे थी, कि ये बापू के मनने के बाद अब क्या होगा, क्योंकि हाँ हाँ, ये तो किष्टी अमारे केंच के ले आया, दुरियास से अब, और ये के भई, अब अजादी भी दलवा दी, लेकन आगे क्या होगा ये, ये भी उस दिनों में जाहर था, कि बहुत बंती नहीं आपस में दोस्ते, तो, अब सर्दार पटेल, उसकी रिपोर्टिंग की, जो सारा दर्श्ट देखा, हाँ, मैं बताता हूं ने, सर्दार पटेल जो थे, वो जरा समझे जाते थे, कि बई, ज्या प्रो हिंदू है, मुझे यादा है, सर्दार पटेल ने अब गांदी जी ने हम दोनों को चुना था, हम तो दोनों को अठा रहेंगे, जो भी हो, अच्छा बुरा, इसमें तुम्हारा क्या कसूर? लेकिन मैंने वो नजारा देखा, उस पर रिपोर्ट किया, भाई गांदी जी से, ये, वो, मैंने वो जगा देखी, जहां पर गां तो आके रिपोर्ट तो किया, लेकिन उसी रात एक दमगे हुए फसाद पूने में, तो अब मैं डेस्क पे बैठा हुआ था, ये तो बहुत फरक निसा रिपोर्टिंग की अब डेस्क पे, तो मैंने वो खबर जो थी, मैंने का देखो, ये अभी अभी गांदी को मारा, दूसरे दिन सुमा वो एडिटर तो यासीन साफ तो उनने का, कि हमारे खबर नहीं आई, दंगे की खबर आपने नहीं दी, मैंने का जी मैंने नहीं दी, क्यूं, मैंने के देखिए दंगे फसादों से तो गंदी जी का वो आप पिर वही निगा निगाने, कहता है देखो, अब तुम शुरू हो रहे हो, हमारे जैनलिस्टों का काम जो है, एक अजीब सा है, हम एक आँख हैं जो के रीडर की है, अब रीडर तो वहां माजूद नहीं होता है, लेकर रीडर की हम आँख हैं, और अब अगर हम ही जो देखें और रीडर को ना बताएं, तो फिर द्या नत्रारी नहीं है, इसलिए जो भी अच्छी बुरी खबर हो, तो तब से मैंने ये सीख लिया, कि ये जो है, अपना काम जो है, वो रिपोर्ट करना है, अब्जेक्टिवली, कोई इस्तिहाल से नहीं, तो वो एक सबक है, वो बहुत काम आया जिन्दगी में. तेकि नायर साब ये जो आप चुकी गोइन वालब पन जी और शास्त्री जी के साथ रहें, नहीं है, लेकिन ये जानना चाहता था कि मैंने आपके पढ़ा, कि शास्त्री जी को भी आपने कहा कि, भई लिख कर के कमा सकते हो पैसा है. शास्त्री जी को मैंने कहा भई आब चलिए तो कहने लगे भई ये गुजर कैसे होगा ये क्यों मेरे बात तो को पैसा है नहीं ये सही भी था वो मिलता है उससे कितना गुजारा हो सकता है मेरे बच्चे चोटे-चोटे उनको पढ़ाना है क्या कर दो तो मैंने कहा शास्तीजी देखिए आप मुझको हर महीने एक आर्टिकल लिख दे तो कहते उन्हें लिखा या नहीं कभिश्जी मैंने कहां यह आप जैसे भी आप लिखते हैं को लिख़र है तो पहला तो मैंने कहा कि ये देखे आपав मैं लाला राच्पत्राई को बहुत एक कुन पर लिखिये पहले. फिर उसके बाद पंदरना रूपए. तो अब मैंने क्या किया किया इदर टाइम्स अफ इंडिया, उदर अमर्थ बजार पत्र का होते था है, अनंद बजार पत्र का, दिली में हंदुस्तान टाइम्स, और नीचे मदरास में एक अख़वार मेल ह करता था. इनको कांटेक किया, तो मैंने कहा, मैं शास्त्री जी का, मैं तुम्हें आर्टिकल दूँगा. तो वो, वो 500 रुपया हर एक ने मान दिया. 2000 उन दुन में बहुत अच्छा, तो शास्त्री जी भड़े खुश हुए को का. ऐसे ही आपने UNI, वो जो मुलगवाकर मिलता था तो काफी कुछ उनका ख्याल अच्छा था, तो उनने ने सर्च लाइट एक अख़वार गआ करता पटने में, कहने लगा, वहां चले जाओ, हमारा एडिटर बन जाओ. मैंने का जी पटने कौन जाएगा, आप यहीं कुछ कर दिये. कि यहां तो वो एजनसी के हम बात कर रहे हैं, तो यह जो पी टी आई एक मुनापली नहीं हम चाहते हैं, यह यू पी आई किसी नहीं शुरू की थी, वो बंद हो गई, तो अब यून आई, तो यह चे अख़वार मिलके, हिंदू, हिंदूस्तान टाइम, टाइमस अफ इंडिया, सब एक्स अब मेरे दमाग में दिखी यह था, मैंने का एक तो पीटी आई के बहुत लंबे लंबे पन्ने, वो एक टेक, दो टेक, थरी टेक, मैंने शुरू किया कि हम जो जितनी भी कहानी हो, को स्टोरी हो वगरा, या तो एक टेक में नहीं, तो दो टेक से ज्यादा नहीं, लेकिन उसमें आप एईटर होते हैं ये रिपोर्टिंग भी आपने की, बहुत, उस वक्त, क्योंकि मैं अब भी आया गौर्वर्मन्ट से, तो मेरे गौर्मन्ट से बहुत काउंटक्ट थे, तो मुझे पता था क्या होता है, तो अब काफी एक्स्क्लूसिव खबरें शुरू करती तो नायर साब हम इस बातसीत को जाई रखेंगे और किस तरह से उसके बाद के कई ऐसे मोड हैं, आपके जनलिजम के भी और इससे हटकर के भी डिप्लोमेसी में रहके, या बाद में जिस तरह से नेताओं के साथ अटल बिहारी वाज़ पे इसी लेके मनमौन सिंग तक, उस संदर में आप से बातसीत करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद के बाद के शुबह शुबह वो आये पुलीस वाले, तो मैंने कहां आँ देखिये, कहते हैं, नहीं सर्च वरांट नहीं, हमारे पास तो आपके अरिस्ट वरांट है कहा जाता है कि कुल्दीप नईयर के लेखों में जमीनी हकीकत दिखाई देती है, इसकी वज़े है उन्होंने जीवन के हर पहलू को जिया सियाल कोर्ट के संपन परिवार से जब कुल्दीप नईयर दिल्ली आए तो रिफीजी से ज़ादा कुछ नहीं थे, उनके बास कुछ था, तो वो थी वकालत की डिगरी और कुछ कर घुजरने की चाहा पत्रकारिता में अभी जम भी नहीं पाये थे कि शिकागो जाकर पत्रकारिता का कोर्स करने का सहसे कदम उठाया उस हाल कपा देने वाली सर्दी में कभी बरतन साफ कर खाने का इंतिजाम किया, तो कभी बहुमन्जिला इमारतों पर लटक कर शीशे साफ किये उनके ही शब्दों में कहें तो डर तो लगता था, लेकिन जीने के लिए इस डर पर जीत जरूरी थी शायद इसी जीत का असर था कि कुल्दीप नईयर की कलम कभी डरी नहीं रिपोर्टर और संपादक के तौर पर उन्होंने जो देखा वो लिखा 1979 में जब कॉंग्रेस का विखटन हुआ तो कुल्दीप नईयर सिंडिकेट के पक्ष में थे और उन्होंने इस बात को कभी चिपाने की कोशिश नहीं की उन्होंने इंद्रा गांधी की नीतियों की जम कर आलोचना की 1975 जब इंदीरा जी ने इमर्जनसी इंपोस किया सब लोग बहुत डरे हुए थे लेकिन नायर साब ने हम लोग सब रिपोर्टर्स को अपने कमरे में बुलाया और बोलो देखो हम लोग को कुछ करना पड़ेगा बताना है कि हम लोग जॉर्नलिस्ट खिलाफ है सेंसर्शिप और यह अरेस्ट ऑफ जॉर्नलिस्ट जो हो रहे थे ना सिरी उन्होंने लेख लिखे बलके वो एक तरह से एक्टिविस्ट भी से कुछ ऐसे कौजिस का है जैसे सेकुलरिजम के उपर उन्होंने बहुत काम किया भारत और पाकिस्तान के संबंद कुल्दीप नेर के लिए ये विशे उनके दिल के सबसे करीब है कभी कभी इस विशे पर लिखे लेखो के कारण उन्हें कड़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा हाला कि उनका हमेशा यही कहना है कि वो भारत और पाकिस्तान के बीच दूरी खत्म करना चाहते हैं आज भी वो दोनों देशों के रिष्टों के बारे में बड़ी शिद्द से लिखते हैं उनके लेखों में हर उस कोशिश को सराहना मिलती है जो रिष्टों में सुधार की गुंजाईश रखती है जल्दी ख़बर देने की प्रतोगीता में यून आई से कभी-कभी गल्ती भी हो जाती ती ये सही वो लड़ाई चल रही थी 1965 वार की तो उसने कहा कि भई वो आज फिफ्टीन पैटन टैंक हमने उड़ा दिया अब फिफ्टीन को फिफ्टी सुन दिया मैंने तो वो आप चेक तो करने हैं तो फिफ्टी चला गया वगारा फिफ्टी लेकिन बाद में पंदरा निकला बड़ जाए बाइड ताइम काफी इजने जून में आ गया दूसरे में आ गया अटर ट्रे किया तो एक अब यह कि रिपोर्टर रेइटर होने के नाते आपको रिपोर्टिंग मजा आया लेकिन कहीं आपको लगता है कि हरवड़ी में करने के कभी-कभी अथान होई है कि आप तो स्टेश्में में भी रिपोर्टिंग करते थे चाहे वो केविलेड रिशफल हो रहा है और उसमें तो मेरे दोस्ते पी आई बी में तो कहने लगे अरे यार यह क्या ख़बर तुम ने दी अब अभी तो तो तुम्हें कहता से आयो बार वो वीसी शुक्ला करता है ऐसे फिर पकड़ लो तो मैंने कहा यार पकड़ लो लेकन तुम चेक कर लो ख़बर ठीक है तो खैर वो ख़बर ठीक निकली अब लेकिन उसमें रिस्क यह था कि क्या क्या अब मुझे पंजाब में एक पुलीस आफिसर था आई पीएस तो एक शाम को मैं गया तो कहने हैं निगर साथ कुछ हो रहा है एमर्जंसी क्या मैंने क्या हो रहा है कहता है हम को कहा गया है कि देखो कौन से विनेबल कंडिडेट हैं उनके नाम दो अच्छा अब यह तो बहुत तो मैंने कहा किस से चेक करूँ शेशन वगारा तो यह तो मुझे कोई गया है मैंने यह हमारे दूरिंग एक एकस्प्रेस का बोर्डरी कांसिचूट किया गया था तो जिसमें कमलनाथ थ और दूसरा हम पजबी के नाते से तो मैं सुबह सुबह उसके घर पहुंच गया जब खबर उसने मिले शाम को दी उस आदमी ने तो मैंने कमलनाथ चाय पी रहा था तो अब मैंने कहा कि यह कैसे इसे पूछूँ कि वह इसे कंफर्म हो तो मैंने ऐसे पूछा मैंने का कमलनाथ तुम तो चंदवारे से मुझे पता लड़ रहे हो लेकिन संजे गांधी कहों से लड़ेगा कहते हैं वह हमने अभी चंदर शेखर एहमदावाद में कायदा है तो उ उसको बेजा है उसके लिए लिए लिकुन तुम्हें किसने बताया बस कंफर्म हो गया तो कंफर्म हो गया यह जो मैं कहना चाहरा था कि स्टेट्समें में जिस समय इंसाइट वगरा या इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग चुकि इंडिया में एक तरह से वह पहला फ कुपार्टिस है या अख़वारों गया रिवाज नहीं था मैंने शुरू किया मैं मुझाद है कि अब पंदत नहरू का तो देट हो गया अब कौन होगा सो मैं इदर शास्त्री जी को जानता था शास्त्री जी कहने लगे यह नहीं कुपार्टी में बहुत कुछ जगड़ा कोशिश कर रहे हैं का कठा होने की तो मुराजी के बात भी गया तो मुराजी का वो लड़का जो था कामती उसने कहा मुझे देखते ही अरे उसको अपने आदमी को लाजबादर को गव बैट जाए क्योंके तो हम जीत रहे हैं यह लिस्ट वगरा बताई तो मैंने आके यह मुराजी डिसाई वस दफस्ट तो थ्रो इस हैट इंडरिंग यह तो एजन्सी में दिय होगी हाँ ने दिये ना तो यह फ्रेज यह मुआ अमरिका से चीखा होगा लोग उस खबर का इतना हुआ कि मैं जब बुकर के अब पार्लिमेंट हाउस गया तो कामराज उतर रहे थे सीडियों से मैं वो चड़ रहा था तो मुझे कहने लगा थांक्यू वरिमच्च थेंग वरिमच्च बस यह थैंक्यू किस बात कहहा कि जो पार्लिमेंट वह सो बोट का फरक डाला सुव वोत नहीं किसलिए किसलिए है कहते हैं वह जो ख़बर मैंने कभी मेरे दूआ कर, क्योंकि मैं पी आई बी से आया था, अब देखे कभी ख्याल नहीं था, तो मैं मुराजी के पास गया, मैंने कहाई मुराजी भाई देखिये, कि अगर इसका कुछ हुआ तो विटिंग ली नहीं हुआ, अन्विटिंग ली होगा, मैंने यह पास्ति को तरीका आता था लीनाई का काम हमें, मुझे तरीका नहीं आता हो गारा इस तरह, वो आखरी दम तक बलके जब वो प्राहिम मिस्ट्र भी बन गए, तो वो इस बात पो नहीं भूले, क्योंकि मैं जो प्राहिम मिस्ट्र बन गए तो मैंने उनको मुबारिक वाद देने क्या, मैंने का मुराजी बाई मुबारिक हो, यह काम तो बहुत अज़ाद है, हाँ कम होता, अगर तो मुझे प्राहिम मिस्ट्र बन गए देते, तो हम भाई ने, वो उनके दमाग में रहा, आखर तक को रहा, लेकिन मैं कहरा हूँ, क्यार से हुए, एक्सप्रेस में आप एक्सप्रेस न्यू सर्विस के आईटर थे, और वहाँ भी खूब आपने रिपोर्टिंग भी की, और इमर्जेंसी वाले, उसमें एक तरह से नाराजगी, लेकिन आप क्या पॉलिटिकल एक्टिविस्ट तब बन गए थे, या आप ज़नलिस्ट के नाते, आपको जिस रामनात गुइंका कोभी इंटर्फियर नहीं किया, जो एमर्जेंसी में मैं कह सकता हूँ के एक्सप्रेस ने जो रोल प्ले किया वो बहुत और उसका यही कारण था कि हमारे फ्री हैंड थे, और सबसे ज्यादा रामनात गुइंका, रामनात गुइंका बंबे में रहते थ यह तो मैं पता नहीं कह सकता कि भई क्या तुम्हारे साथ करेंगे, लेकिन जहां मी मैं गया हूँ, कॉंगर्स वाले तो कहते हैं कि भई इसको किसी ना किसी तरह कुछ करो, तो कॉंगर्स की यह हकूमत थी, तो जब वो उसने मालनिंग दी तो मेरा चाल था, तो निकल चेक तो मुझे उसने कहा कि भी दिखो, तुम आपने घर में कुछ चीज भी है, तो निकाल दो, मैंने सुनाए कि तुमारे घर पे छापा लगेगा, जो भी हो दूसरे दिन, सुबहां सुबहां आये पुलीस वाले, तो मैंने कहां आँ देखिए, कर, क्योते जी नहीं सर्च वर आपकी तरफ था, क्या हुआ ये बड़े-बड़े अगिटर, ये बड़े-बड़े तंखा पाने वाले, बड़े-बड़े नाम, नाटे डाग हैस बात, अटल जी ने वहां तकरीड की, इतनी बड़िया तकरीड, अगर उस दिन वो पाकिस्तान में कहीं स्टें कर देखिए ये मैं तो आपको बताओं कि काईदे अजना से मैं बात कि कि अगर थार्ड कंट्री हिंदुस्तान पे अटेक करेगा तो पाकिस्तान का क्या टीचिए अगर हमारे सोलजर जो हैं तुमारे साथ रहेंगे खड़े और खून बहेंगा वगारारा बड़े बड़े ने शास्ती शास्ती जी कैने लगे कि अगर सिक्स्टी टू वार में लिजर साथ वो आते हैं उनके सोल्जर यहां मारे साथ मेंकाबला करते हैं खून बैता उनका भी हमारे बाद में अगर पाकिस्तान कश्मीर मांग था तो ना करनी मुशकल होती जब शास्ती जी आप ताशकंद का हो रात को इनको दौरा पर बड़ा और वो अयूब मुझे याद है सुभा को एक दो बजे के करीब आए तो मैं वही माजूद था तो कहने लगे हिर लाइस दा मैं जो हिंदूस्तान और पाकिस्तान को करीब ला सकता है झाल